नमस्कार आप देख रहे हैं बॉलिवुड की इसरी और मैं हूँ आपके साथ एकताओं में लेकर आए हूँ बॉलिवुड की कुछ लेटिस्ट इपडेट बॉलिवुड के मोस्ट हैंडसम और इस साल के सबसे सक्सेसफुल एक्टर कहे जाने वाले कार्टिक आरण आज अपन 32 वार जुनम दिन सेलिबरेट कर रहे हैं कार्टिक का ये बर्डे उनके लिए काफी स्पेसल होने वारा है क्योंकि इस साल कार्टिक ने अपने महनत और लगन से अपने फैन सही सभी दर्शिकों को काफी जादा इंप्रेस कर दिया है वहीं कार्टिक के बर्डे पर की फिट और फाइन एक्ट्रिस कहे जाने वाले कृति सेनन है दरसल अपने जनम दिन के मौके पर कार्टिकारियन ने देर रात अपने ऑफिसिल इंस्टाग्राम हैंडल पर बर्डे सेलिब्रेशन की तस्वीरे शेयर की है कार्टिक इस पोस्ट में वह अपने पैरेंट्स के सा करते हुए दिखाई दे रहे हैं साथ ही कार्टिकारियन के इन फोटोस पर उनके फैन सहीत कई बॉलीवुड सितारे भी उन्हें लगाता और बर्डे विस्ट करते हुए नजरा रहे हैं लेकिन बॉलीवुड के सितारों में एक सितारा का मेंट काफी ज्यादा क्रिति ने कार्थिक आरेट के लिए Surprise gift प्लान किया है ऐसे में यह देखना काफिर दिलचस्प रहेगा कि कार्थिक के लिए क्रिति का ये Surprise gift क्या होने वाला है वहीं कृतिक और कार्टिक की जोड़ी को लोग परदे पर काफी ज्यादा पसंद करते हैं और सबसे पहले इनकी जोड़ी को साल 2019 में आई फिल्म लुका छुपी में एक साल देखी गई थी जहां दर्शिकों को इनकी जोड़ी इस कदर पसंद आई थी कि ये फिल्म पॉक्स आफिस पर सूपर डूपर हिट साबित हुई थी वहीं अब कार्टिक और कृटिक के फैंस के लिए एक खुशकबरी ये भी है कि इनकी जोड़ी एक बाइफर्स से पर्दे पर दिखाई देने वाली है जिसको लेकर दोनों ने तयारिया भी शुरू कर दी है दरसल आने वाले समय में कार्थिकारियन और टिति सेनन बड़े परदे पर धमाल मचाती हुए नजर आएंगे अगले साल फर्वरी की महीने में कार्थिकारियन और टिति सेनन की मोस्ट अवेटर फिल्म शहजादा रिलीज होगी लेकिन इन सबसे हट कर आपने अभी तक कार्थिकारियन को बर्दे विस्ट किया है या नहीं और आप इस मूवी के लिए और फिर से दोनों की जोड़ी को परद्यों पर देखने के लिए कितने एक्साइटेड है यह हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा वलब ही कि इस रिपोर्ट में बस इतना ही मैं एक ताट्रीपाडी पंजाब के एसरी दिल्ली से अगर आप मारे वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं तुमारे पेज को लाइक जरूर करें और अगर आप मारे वीडियो यूटूब पर देख रहे हैं तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें